नमस्कार दोस्तों, ज्ञान ganga यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। गंगा में विसर्जित अस्थियां आखिर जाती कहाँ हैं? बहुत ही ज्ञानवर्धक वीडियो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बिना वक्त गवाए हम वीडियो को शुरू करते हैं। पतित पावनी गंगा को देव नदी कहा जाता है, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार गंगा स्वर्ग से धरती पर आई है। मान्यता है कि गंगा श्री हरि विष्णु के चरणों से निकली है और भगवान शिव की जटाओं में आकर बसी है। श्री हरि और भगवान शिव में घनिष्ठ संबंध होने पर गंगा को पतित पावनी कहा जाता है। मान्यता है कि गंगा में स्नान करने से मनुष्य के सभी पापों का नाश हो जाता है। एक दिन देवी गंगा श्री हरि से मिलने वैकुंठ धाम गई और उन्हें जाकर बोली, प्रभु मेरे जल में स्नान करने से सभी के पाप नष्ट हो जाते हैं, लेकिन मैं इतने पापों का बोझ कैसे उठाऊंगी? मेरे में जो पाप समाएंगे उन्हें कैसे समाप्त करूंगी? इस पर श्री हरि बोले, गंगा, जब साधु संत वैष्णव आकर आप में स्नान करेंगे तो आपके सभी पाप धुल जाएंगे। गंगा नदी इतनी पवित्र है कि प्रत्येक हिंदू की अंतिम इच्छा होती है उसकी अस्थियों का विसर्जन गंगा में ही किया जाए। लेकिन यह अस्थियां जाती कहाँ है? इसका उत्तर तो वैज्ञानिक भी नहीं दे पाए, क्योंकि असंख्य मात्रा में अस्थियों का विसर्जन करने के बाद भी ganga jal पवित्र एवं पावन है। गंगा सागर तक खोज करने के बाद भी इस प्रश्न का पार नहीं पाया जा सका। सनातन धर्म की मान्यता के अनुसार मृत्यु के बाद आत्मा की शांति के लिए मृत व्यक्ति की अस्थि को गंगा में विसर्जन करना उत्तम माना गया है। यह अस्थियां सीधे श्री हरि विष्णु के चरणों में वैकुंठ जाती है। जिस व्यक्ति का अंत समय गंगा के समीप आता है उससे मरणोपरांत मुक्ति मिलती है। इन बातों से गंगा के प्रति हिंदुओं की आस्था तो स्वाभाविक है। वैज्ञानिक दृष्टि से ganga jal में पारा अर्थात मरकरी विद्यमान होता है, जिससे हड्डियों में कैल्शियम और फास्फोरस पानी में घुल जाता है, जो जल जंतु के लिए एक पौष्टिक आहार है। वैज्ञानिक दृष्टि से हड्डियों में गंधक सल्फर विद्यमान होता है, जो पारे के साथ मिलकर पारद का निर्माण करता है। इसके साथ साथ यह दोनों मिलकर मरकरी सल्फाइड साल्ट का निर्माण करते हैं। हड्डियों में बचा शेष कैल्शियम पानी को स्वच्छ रखने का काम करता है। धार्मिक दृष्टि से पारद शिव का प्रतीक है और गंधक शक्ति का प्रतीक है। सभी जीव अंततः शिव और शक्ति में विलीन हो जाते हैं। तो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही वीडियो आगे और भी देखने के लिए ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा। और आप हमें कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप टाइप करके आपके सवाल हमसे पूछ सकते हैं। तो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।